हेलो दूस्तो स्वाटत है आग सबका आपके अपने चानल आरें ग्लोरी में और आज की सुड़े में हम आपको बथाएंगे कि मैथ के बेसिक फॉर्मूला दोस्तो जो हमारा रिलेटेड होगा दोस्तो हम आपको हर फॉर्मूले पर एक एक कोशन को सौब करके बथाएंगे जिससे आपको अच्छे सिज़ा में आखें दोस्तो चलिए प्रण जरी के सुड़े को सुनू करते हैं दोस्तो आए देखें अपना फर्स्ट फॉर्मूला का है फर्स्त है एक की पॉल मृक्ति पर एक यादट की पहुकर एक पौन फॉर्म。 दोस्तो यहाँ पर जेखें और बेखें जेएंक पोरने प्रण पॉरिकर जूर्ण ज planting दोस्तों आएए इसको एक एक ग्जाम्पल समझते हैं मालेजिए हमने लिया 2 की पावर 5 multiply 2 की पावर 3 दोस्तों देखें इसमें बेस है वह क्या है सेम है और पावर अलग अलग है और यहाँ पर multiply भी हुआ है तो यहाँ हम लिखेंगे 2 3 5 प्लस 3 अब दोस्तों देखेंगे फिर 5 प्लस 3 कितना हो जाएगा 1 तो यहाँ जाएगा 2 की पावर a तो यह हमारा answer होगा दोस्तों अब देखेंगे अपना second formula second formula का है second है a की पावर m divided a की पावर n equal to a की पावर m minus n दोस्तों यहाँ पी लिखें बेस क्या है same है और divide करने पर जो power है हमारी वो क्या हो रही हैं गड़ जा रही है दोस्तों इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब हो एगए हुआ कि जब में हमारा base same रहेगा , power अलग लग रहेगी divide करने पर जो power हे वो गड़ जाएगी दोस्तों आईए इसकी quelle z Steph bay लृप्ट जो है और यां पर क्या है अलग-अलग है उंसा इस फिर जो प्वड जायेगी इस भी यहां पर निक देंगे तो सबसे पहले में लेगते थे इसकी थारा 5-3 तो 7 की पावर 2 आगई तो यही मेरा आंसर होगा दोस्तों है दिखते हैं हम नेक्स्ट पर्मूला नेक्स्ट है एक की कावर M होल की कावर N इकल टू एक की कावर M दोस्तों अगर आपको ऐसा दिया रहता है कि कोई भी नमबर है अगर उसकी कोई कुछ दे दे और होल की पावर में कुछ दे दे तो दोनों जो पावर हैं अपको दी गई है उन दोनों का आपसमा मुर्टिप्लाई हो जाता है देखे दोस्तों इसको भी केजाप्पल समझते ह हम ने लिया 10 तो 10 कि पावर 3 और फोल की पावर 7 दोस्तों अब इसमें देखे इसमें क्या होगा जब राकट ओपर होगा तो मिर्टिप्लाई होजाएगा और यह अपर दिया भी हो एक मिर्टिप्लाई तो समसें होगे 21 तो 10 कि पावर हो जाएगी 21 यह राजी सा रहा जाए तो यहां पर तो इसका मतलब यह हुआ कि अगर कोई भी संख्या है अगर उसकी प्वावर वन है तो उसका अंसर वही खुद संख्या होगी जैसे दोस्तों में लिया 5 5 या अगर इसकी प्वावर 1 है तो इसका अंसर 5 की होगा वह खुद संख्या होगी अगर तो इसका अंसर वहीद खुद संख्या होगी 375 अब दो साही देखते हैं next next क्या है कि a की power 0 इपड़ to 1 इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब भी हुआ कि अगर कोई भी सब क्या है उसकी power अगर हम 0 रखते तो उसका अंसर 1 ही आएगा ऐसे दोस्तों हमने लिया मैं लेजिए 1051 और इसकी power हमने रखा 0 तो इसका अंसर क्या होगा इसका अंसर बनाएगा क्योंकि हमने आपको यह बता रहा है अब दोस्तों इसी तरह से 10 है इसकी power हमने 0 रखा तो आंसर बनाएगा अब दोस्तों आई देखते हैं next तो next है a upon b whole power m equal to a power m upon b power and दोस्तों इसका मतलब क्या इसका मतलब यह हुआ कि अगर आपको कुछ भी दे दी तो इसका मतलब अगर उसको solve करना है तो इसके लिए जो numerator है और इन दोनों में हमारी पोवर लग जाती है दोस्तों इसको एक एक्जांपल समझते हैं मालीजिया अगर है 5 upon 6 और वोल की कोई अंगे लगया 2 तो हम इसको कैसे करेंगे देखे जब अनियोमिलेटर है और दोनों में हमारी power 2 लग जाएगी तो हम क्या लिखेंगे लिखेंगे 25 power 2 upon 6 power 2 समपे कितना हो जाएगा 55 चा 25 upon 66 चा 36 जहांपर अंड़ देने 36 अब दोस्तों इस वाया है यह वर क्या होगा अंसर होगा अध्युसाही रिखते हैं नेक्स्त नेक्स्त है एक पावर माइनस एम इकल टू वन अपॉन एक आपकर एम दोस्तों इसको मत लगें वाग क्या कोई भी नंबर दे दे और उसकी पावर अगर डिगेटों में दे दे तो उसको पोजिटिव में इनक्या करेंगे नेक्स्तों सबसे हम उसका रिख रोकर कर देंगे हम यहाँ पर बन अब ऑन जो समक्रिषा है उसको लिख देंगे वह कि नीचे आजाएगी वह हमारे पोजिटिव में अबहेगैं हमा लीजे हमने लिया 9 और 9 की पॉवर उन्हें माइनस 2 रखा तो इसको हमें जो माइनस 2 है पॉवर अगे निगेटिव है तो उसको पोजिटिव हो रहा है तो कैसे होगा देखें और आपको जाएगो 1 अपॉन 9 पॉवर 2 देखेंगो उसको जैसे हमको यहां पर थिया है वैसे हमने यहा पर यहां जाएगा अंसर हो जाएगा दूस्तों आए नेक्स क्या है एक पॉवर एक सब्सक्राइब और इसका मतलत क्या हुआ है इसका मतलत गीए हुआ कि अगर कोई भी नमबर है और उसकी पोज़ा को फ्रेक्शन में दे दे तो दूस्तों इसके लिए जो मारा और वो नुटर है वो मारे वूल लंबर के साथ अंडरूट के अंदर हो जाता है दोस्कों आईए के जब तर समझते हैं मारी जैमने लिया 49 और इसका जो पावर रखे हमने वह रखे वरपोन 2 दोस्कों अब इसके लिए क्या करेंगे किसा सुरे अंडरूट आप दोस्कों यहांपे ट्यू नुर्मिने गया है तो आप लिया किसी में कहुत है लिए अगर बन रहता है तो इसका अंसर नुट मिए होती है जोस्के तो दोस्के मैं ayre बाइन खुछ संख्या होगी तो यहाँ पर अम्य देदें अंडरूट 59 अब दोस्तों देखिये कि इस में 49 जो है यह किस संख्या का स्क्राइब धूझाOWelfia अंसर होगा दोस्तो अगर आप वीडियो पंसेनद आई होगी तो या लाइक कर देगा अप डेसमें फेसमें सबुस्क्रेंब बेलित केता है इसको सबस्राइक है तो